देश की तरक्की देश का विकास जैसे सबसे कॉंग्रेस का कोई सरोकार है ही नहीं तभी तो देश के हित में किया गया एक भी काम कॉंग्रेस के गले नहीं उतरता कॉंग्रेस को देश की मौझूदा नरेंद्र मोदी सरकार का किया एक भी काम जैसे रास ही नहीं आ रहा अब ये मोदी ने जब गुरुबार को नए संसद भवन का उचक टिरिक्षिन किया नए संसद भवन के कामकाज का जायजा लिया नए संसद भवन का निर्मान कर रहे लोगों का अभार जिताया तो ये बात भी कॉंग्रेस को नागुबार गुजर रही है फिर एक बार कॉंग्रेस की खीज सामने आ रही है कॉंग्रस नेता, कॉंग्रस प्रवक्ता, जैराम रमेश ने इस नाय संसद्भवन के लिए पियमोदी पर निशाना साधा है जैराम रमेश ने दावा किया है कि दिल्ली में नाया संसद्भवन पैसे की बरबादी है जैराम रमेश ने से पिये मोदी के निजी महत्वगांग्शा का प्रोजेक्ट बता दिया है कॉंग्रस नेतर ने पिये मोदी को तानाशाह भी कहा कहा हर तानाशाह अपनी वास्तु विरासत को पीछे छोड़ना चाहता है ये पैसे की भारी बरबादी है वही जैराम रमेश के स्ट्वीट पर सोशल मीडिया पर भी लोग प्रतिक्रिया दे रहे हैं एक तरह से जैराम रमेश के स्ट्वीट के लिए लोग उनकी क्लास लगा रहे हैं नंदनी नाम की उज्जर ने लिखा चिंता मत कीजिए, कॉंग्रेस पार्टी के बहुत कम लोग ही नई संसत तक पहुँच पाएंगे दोहजार चौबिस में बाकि सब जाकर समाधी पर जाकर रो सकते हैं सिवम दिक्षित नाम के यूजर ने लिखा देश की आजादी के बाद से भारत द्वारा स्वेम से निर्मित ये संसत भवन अत्याधुनिक टेक्नोलजी से लेस है ये गर्व का विशे है जैराम जी, जो समय के साथ नहीं बदला, समय ने उसे बदल दिया वैसे भी 2024 के परिणाम आने के कॉंग्रेस दूरबीन से ढूडने पर भी दिखाई नहीं देगी आगाश अगरवाल नाम के यूजर ने लिखा जैराम आपको समझना चाहिए देश का आजादी के बाद खुद का बनाया संसत भवन है गर्व की बात है लेकिन एक ही परिवार की नौकरी करते करते देश के लिए जो अच्छा हो रहा है उसमें भी राजनी थी आप जो गुबारे में हवा भर रहे हैं वो ही वेस्ट है उसका कुछ नहीं हो सकता अंकुर तरपाठी नाम के उज़र ने लिखा इतनी नफरत क्यों वैसे भी कॉंग्रेस को संसत के अंदर रहने से ज़्यादा बाहर रहकर तमाशा करने में आनंद मिलता है तो बाहर ही आनंद लीजिए नई संसत जनता द्वारा चुने गए जनता के प्रतिनिधियों के लिए है एक परिवार के लिए परिवार द्वारा चुने गए दरबारियों के लिए नहीं 2024 के परिणाम आने दीजिए कॉंग्रेस दूरबीन से ढूनने पर भी दिखाई नहीं देगी तो कुछ इस तरह से सोशल मेडिया पर पीम मोदी को तानर शाह बताने पर जैराम रमेश की यूजर्स ने क्लास लगा दी दरसल कॉंग्रेस को शुरू से ही ये प्रोजेक्ट समझ में नहीं आ रहा है कॉंग्रेस पार्टी के नेता और संसद, संसद के नई भवन का निर्माण और सेंट्रल विस्टर प्रोजेक्ट की घोशना के समय से ही इसके आलोचना कर रहे है कॉंग्रेस नेता रंदीप सुरूजीवाला ने भी ट्वीट किया था उन्होंने लिखा था नाई गई नई संसद के मारत कैसी होगी रंदीप सुरूजेवाला ने एक और ट्वीट था संसद का ये भवन मोटार ये पत्थर के लिए नहीं होता ये लोकतंत्र का खयाल करने और सम्विधान को आत्मसात करने के लिए होता है रंदीप सुर्जेवाला ने एक और ट्वीट किया था स्टोरी अफ इंडिन डिमोक्रिसी टुड़े ये वही कॉंग्रिस है जो हमेशा सही नए संसित भवन का बहिशकार करती रही है आज भी जब पिये मोदी के ओचक ने रीशन की विज़ा से नए संसित भवन की चर्चा उठी तो फिर कॉंग्रिस एक बार फिर से केंडर की नरेंद्र मोदी सरकार पर हमलावर हो गई वैसे कॉंग्रिस की नए संसित भवन के विरोध में मुखर हुई इस आवास पर आपका क्या कुछ कहना है अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं